अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में दोस्तों जो खबर जो बताने वाला हूँ साथियों, वो जॉब वो ऑफ़र लेटर को लेकर है। साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी के टाइम पे वीज़ा और ऑफ़र लेटर को लेकर काफ़ी ज़्यादा एजेंट के द्वारा फ्रॉड किया जा रहा है। तो वो किस तरह से आपके साथ फ्रॉड करता है ऑफ़र लेटर को लेकर और या फिर वीज़ा आपको देता है, उसमें से आपको किस तरह से आपको फ्रॉड कर रहा है, इस वीडियो में आपको सारा कुछ बताऊंगा। और भी कुछ इसमें इंपॉर्टेंट बातें हैं, खबर आ रही है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको कुवैत की हर एक जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों, जैसा कि होता क्या है, आप लोग जब भी कोई नए एजेंट के पास जाते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों, आप लोग जब उसे पासपोर्ट देते हैं और कुछ पैसे उसे आप दे देते हैं, जब अपना पासपोर्ट और उसे पैसे जब दे देते हैं आप अब नई वीज़ा के लिए, ऑफ़र लेटर के लिए, तो क्या होता है, आप एजेंट को बार बार आप ये फोर्स करते हैं कि आप ये बताइए मेरा ऑफ़र लेटर मेरा कब आएगा या फिर मेरा जो इंटरव्यू लिया जाएगा कंपनी के थ्रू वो कब लिया जाएगा। इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर बनाते हैं एजेंट के ऊपर। तो दोस्तों, एजेंट कुछ एजेंट सही होता है, कुछ एजेंट फ्रॉड होता है, मैं सबको फ्रॉड नहीं कह रहा हूँ। तो एजेंट के जो फ्रॉड होता है वो जो दोस्तों, वो एजेंट क्या करता है, आपको वो ऑफर लेटर जो है वो डुप्लीकेट बनाकर दे देता है। जब डुप्लीकेट बनाकर दे देता है तो जो लोग आप लोग कभी मतलब विदेश नहीं गए हैं तो आप लोग इसमें फंस जाते हो। तो दोस्तों, सबसे पहले बता देता हूँ कि जब आप अब जबकि आपको ऑफर लेटर दिया जाता है तो उससे आप कैसे बच सकते हैं, इस पर दो तरीका है और उसके बाद बताऊंगा साथियों आपको इससे कैसे बचना है, सारा डिटेल बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले आपको एक बात का ध्यान देना है कि जिस कंपनी में आप अप्लाई कर रहे हो साथियों, आप जॉब के लिए, वीज़ा के लिए, नया वीज़ा के लिए, कोशिश कीजिए उस कंपनी से आप कांटेक्ट करने के लिए। यदि आप उस कंपनी से कांटेक्ट कर लीजिएगा तो आपको मालूम चल जाएगा कि जो ऑफर लेटर आपको एजेंट के थ्रू आपको दिया गया है वो रियल है या फेक है। पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा बात, यदि आपको उस यदि कंपनी से आप कांटेक्ट नहीं कर रहे तो आप सीआर नंबर से आप चेक कर सकते हो कि आपका जो ऑफर लेटर वो रियल है फेक है। अब दोस्तों, बहुत सारे लोगों को सीआर नंबर क्या होता है वो भी पता नहीं होता है, और पता होता भी तो आपको चेक करना नहीं पता होता, तो कैसे आप चेक करोगे, तो लोग उसमें भी फंस जाते हैं। तो साथियों, आपको मैं एक बात बताना चाहूँगा, जब भी आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करें किसी भी एजेंट के थ्रू, तो साथियों आपको एक बात को ध्यान देना है कि आप किसी भी कीमत पे आप अपना उसे पासपोर्ट मत दीजिएगा, पासपोर्ट ही मत दीजिएगा और ज़्यादा पैसा हेवी अमाउंट आप मत दीजिएगा। और जब भी पैसे को आप दीजिए, एक बात को हमेशा ध्यान रखिए कि कैश में कभी पैसा आपको नहीं देना है, हमेशा देना है आपको अकाउंट के थ्रू आपको ट्रांसफ़र करना है या फिर बैंक के थ्रू जाके आपको उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है। यदि आप डायरेक्ट कैश देते हो तो आपको पास कोई प्रूफ नहीं रहता है कि आपने एजेंट को पैसा दिया है, और आपको वो आपको वो ईजी वे से आपको बेईमानी पैसा कर सकता है। और आपको दोस्तों मैं पासपोर्ट इसलिए देना मना कर रहा हूँ क्योंकि पासपोर्ट जो होता है वो मेन हथियार होता है आपका। यदि आप पासपोर्ट दे देते हो तो वहीं पे आप हार जाते हो, मतलब आप, आपने यदि पासपोर्ट दे दिया तो साथियों आप है कि किसी और दूसरे एजेंट के पास या दूसरे कंपनी में आप अप्लाई नहीं कर पाओगे, आपका आप क्या होगा वहीं पे फंस के रह जाओगे। तो आपको ध्यान देना है, एक तो आपको पैसा नहीं, आपको हेवी अमाउंट नहीं देना, और हेवी अमाउंट अगर यदि आप देते भी हो, बाई चांस गलती से दे दिए तो कभी भी आप उसको कैश मत दीजिएगा, हमेशा आपको ऑनलाइन उसको ऑनलाइन ट्रांजेक्शन ही कीजिएगा या फिर बैंक के थ्रू अकाउंट में जाके ट्रांसफ़र कीजिएगा पैसे को। और दूसरी बात, पासपोर्ट आप किसी कीमत पे मत दीजिएगा। दोस्तों पासपोर्ट देने का मतलब ये होता है कि आप उससे बंदिश में चले जाते हो। तो ये सब चीज़ों का आपको आपको दोस्तों काफ़ी ध्यान देना है। तो दोस्तों एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप किसी एजेंट के थ्रू यदि आपने अप्लाई भी कर दिया, यदि आपका ऑफ़र लेटर आ भी गया, तो ऑफ़र लेटर आने के बाद दोस्तों एक नियम होता है, एक रूल होता है कि ऑफ़र लेटर जैसे ही आपके पास आता है तो एजेंट क्या करता है, आपको बुलाता है अपने ऑफिस में, ऑफिस बुलाकर आपको उस ऑफ़र लेटर में साइन करवाता है। अब अपना साइन करते हो, अब सारा कुछ आपको पढ़ के बता दिया जाता है कि ये रूल है, ये नियम है, सारे डिटेल आपको वहाँ पर पढ़ के बता दिया जाता है। उसको यदि आपको समझ में आता है तो वहाँ पर साइन करते हो, नहीं समझ में आता तो ऑफर लेटर में साइन नहीं करते हो। एजेंट वो ऑफर लेटर को जब अपने वो कंपनी को भेज देता है तो उसके बाद एक हफ्ता से लेकर दस दिन के भीतर ही दोस्तों आपका वीज़ा जो है वो इशू होने हो जाता है। यदि वो इससे ज़्यादा टाइम लग रहा है तो समझ जाइए कि आपका जो ऑफर लेटर था वो बिल्कुल फेक था, आपके साथ एजेंट फ्रॉड किया है, यही आपके साथ फ्रॉड किया हुआ है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा ये बात को आपको। तो सबसे पहले आपको पैसे ज़्यादा नहीं देना और पासपोर्ट किसी भी कीमत पे नहीं देना, ताकि आप किसी और एजेंट के पास जाके फिर से जॉब के लिए अप्लाई कर सको, जहां आपको बेहतर सैलरी मिले, अच्छी कंपनी मिले, वहां पे जाकर अप्लाई कर सको। तो दोस्तों ये छोटी सी एक जानकारी थी जो आपको देना था, इसलिए मैं वीडियो बनाया हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो देखकर काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी मिल सके। मिलते साथियों नेक्स्ट।